Hey welcome back to our channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to reset screen lock, यानी कि इस फोन का पैटर्न लॉक, पिन लॉक या स्क्रीन लॉक का पासवर्ड कैसे तोड़ें। दोस्तों इन सभी लॉक का हटाने के लिए अपने डिवाइस को हार्ड रीसेट करना पड़ेगा। हार्ड रीसेट करने से आपके फ़ोन में जितने सारे फ़ोटो, वीडियोस, डेटा वगैरह था वो सब डिलीट हो जाएगा और फ़ोन को बिना फॉर्मेट किए लॉक स्क्रीन को नहीं तोड़ सकते। तो सबसे पहले power button and volume down button को एक साथ होल्ड करके रखना है। जब डिस्प्ले लाइट ऑफ हो जाए तुरंत power button and volume plus button को प्रेस करके रखना है। फिर सैमसंग का रिकवरी मोड एक्टिवेट हो जाएगा। सैमसंग रिकवरी मोड में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसी इंटरफेस में हमारे मोबाइल का टच स्क्रीन बिल्कुल काम नहीं करेगा। कोई भी सेटिंग्स एक्सेस करने के लिए पावर बटन और वॉल्यूम की का इस्तेमाल करना होगा। यहाँ पे रिबूट सिस्टम now select है। अब फ़ोन को फॉर्मेट करने के लिए वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करके वाइप डेटा और फैक्ट्री रीसेट में जाना है। नेक्स्ट एक बार पावर बटन दबाएं। वाइप ऑल यूज़र डेटा मतलब स्क्रीन लॉक के साथ साथ पूरा फ़ोन फॉर्मेट होने जा रहा है। इसके बाद एक बार वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस कीजिए, फिर पावर बटन दबाएं। कुछ ही सेकंड में फ़ोन का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। डेटा फॉर्मेट होने में कभी कभी दस से बीस मिनट तक लग सकते हैं। मेरा फ़ोन मेमोरी पूरा खाली था इसलिए बहुत जल्दी हो गया है। यहाँ reboot system now option selected है, तो आप एक बार पावर बटन दबाएं, फिर आपका डिवाइस ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। मोबाइल चालू होने में थोड़ा समय लगता है तो आप टेंशन ना करें। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डिवाइस स्टार्ट हो गया है। साथ ही साथ जो स्क्रीन लॉक था वो भी रिमूव हो चुका है। अब इस डिवाइस को अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। अगर आपके डिवाइस में पहले से ही गूगल या सैमसंग अकाउंट से साइन इन नहीं किया हुआ है तो इस तरीके से फ़ोन को hard reset and screen lock तोड़ सकते हैं। नहीं तो हार्ड रीसेट करने के बाद भी जो अकाउंट से साइन इन किया हुआ था उसका डिटेल्स मांगेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।